Hello guys, I am Tamanna, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ होटल, रेस्टोरेंट, रोड साइड वाला गर्मा गर्म वेज मंचूरियन की रेसिपी, वो भी आपके घर के इंग्रेडिएंट के साथ। बहुत ही डिलीशियस, बहुत मज़ेदार। हम लोग शादियों में जाते हैं ना, वहाँ पे हम लोग वेज मंचूरियन खाते हैं ना गाइस, बिल्कुल सेम वही टेस्ट के साथ में आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ ये गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस मंचूरियन, जो कि बनाने में बहुत आसान और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, जिसे आप दो तरह से खा सकते हैं, चाहे तो ग्रेवी के साथ और चाहे तो आप इसे स्नैक टाइम में, टी टाइम में भी ले सकते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। तो आपको एक ले लेना है पत्ता गोभी, जितना आपको बनाना हो ना उसके अकॉर्डिंग आप बड़ा या छोटे साइज़ का ले सकते हैं। और अभी आपको इसे ग्रेट कर लेना है। तो एक ग्रेटर की हेल्प से आप इसे परफेक्ट ग्रेट कर लें। गाइस, मैं ये नहीं कह सकती हूँ कि आज का मंचूरियन की रेसिपी खाने के बाद में आप रेस्टोरेंट या होटल जाना भूल जाएंगे या वहाँ का नहीं खाएंगे। नहीं गाइस, अगर आपको पसंद है बिल्कुल खाएं, बट आप आज मैं जो आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ ना ये वेज मंचूरियन, ये खाने के बाद में आपको सेम वही टेस्ट मिलेगा अपने घर के वेज मंचूरियन में, इतना ज़्यादा डिलीशियस। तो देखिए, इसे आपको हैंड की हेल्प से ना थोड़ा सा ऐसे दबाते हुए इसमें जो भी वाटर है ना वो सारा रिमूव कर देना है। और अभी मैंने लिया है ये अदरक और लहसुन और हरी मिर्च, तो मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च तीन ली थी, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और, और आपको ले लेना है ग्रेटेड अदरक और लहसुन, अगर नहीं हो तो आप इसकी जगह पेस्ट भी ले सकते हैं। वन स्पून मैंने लिया है लहसुन और वन स्पून मैंने लिया है अदरक, और इसी के साथ में मैं ले रही हूँ इसमें हाफ़ स्पून नमक। इन सभी चीज़ों को आपको मिक्स करना है। और इसी के साथ में मैं ले रही हूँ इसके अंदर कुछ स्पाइसेस, जैसे कि मैंने लिया है रेड चिली यानी कश्मीरी रेड चिली पाउडर और गरम मसाला, और इसी के साथ मैंने लिया है वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर ले लिया है। कश्मीरी रेड चिली पाउडर इसलिए लिया है गाइस कि इससे ना बहुत ही ज़्यादा कलर खूबसूरत आता है। और बाइंडिंग के लिए मैं इसमें ले रही हूँ कॉर्न स्टार्च। कॉर्न स्टार्च नहीं हो तो आप इसकी जगह पे ना ले सकते हैं कॉर्न फ्लोर। और इसी के साथ में मैं ले रही हूँ इसमें मैदा, तो मैंने मैदा लिया है थ्री स्पून और थ्री स्पून मैंने लिया है कॉर्न स्टार्च। अगर आप अरारोट ले रहे हैं, अरारोट का पाउडर, तो वो भी आप थ्री स्पून ही ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। इससे क्या होता है ना गाइस कि ये एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, इससे जो आपके बॉल्स बनेंगे ना वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी एंड क्रंची बनेंगे। अच्छा, अगर आपके पास में कॉर्न स्टार्च नहीं है ना, कॉर्न फ्लोर भी नहीं है, तो आप इसकी जगह पे चावल का आटा भी ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को आपको परफेक्ट मिक्स मिक्स कर लेना है। और थोड़ी सी मैंने कोरिएंडर लीव्स ली हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। इन सभी को बारीक बारीक काट के अच्छे से मिक्स करना है। ये वही सीक्रेट है जो कि होटल या रेस्टोरेंट में लोग डालते हैं, जिससे कि उनकी जो मंचूरियन की बॉल्स होती है ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी एंड क्रंची बनती हैं। अभी मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। ऑयल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं और इसमें से छोटे छोटे से पोर्शन लेना है, उसके थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेके इसके छोटे छोटे से आपको बॉल्स बना लेने हैं। बस ऐसे ही बहुत तेज़ हैंड से दबाना नहीं है गाइस, हल्के हल्के हैंड से इन्हें दबाना है, जिससे कि इसमें छोटे छोटे से जो दिख रहे होंगे होल्स टाइप के ना, इस टाइप से। तो ये जब हम लोग ऑयल में डालेंगे ना तो अंदर तक ये ऑयल इसके अंदर जाएगा और ये अंदर तक कुक हो जाएंगे। अच्छा, एक बढ़िया सी टिप देती हूँ, I hope कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो। ऑयल को आपको ना एकदम परफेक्ट हीट करना है, काफ़ी अच्छे से गर्म करना है। गर्म करने के बाद में आपको सारे बॉल्स इसमें डाल देना है और फिर फ्लेम को स्लो कर देना है, मीडियम टू लो कर दीजिएगा। और फिर एक मिनट तक आपको इसमें स्पून या स्पैचुला कुछ भी नहीं लगाना है। एक मिनट के बाद में आप इसे ना हल्का सा हिला दें या इनकी साइडों को चेंज कर सकते हैं। तो इसी तरह से करते हुए आपको इन्हें बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कर लेना है। अच्छा, अगर आपको ये पसंद हो बॉल्स बनाना तो आप क्या करें, ज़्यादा क्रिस्पी, एक्स्ट्रा क्रिस्पी चाहिए तो आप इन्हें निकाल लें, एक बार फ्राई करके रख दें और फिर कुछ सेकंड के बाद जब ये ठंडे हो जाएं, थोड़ा सा पाँच से दस मिनट में ये ठंडे हो जाते हैं, तो आप इसे वापस से फिर फ्राई कर सकते हैं। तो जो होटल में या रेस्टोरेंट में होता है ना, वो लोग इसी तरह से बना के और रख लेते हैं और फिर जब क्या करते हैं कि जब कस्टमर आते हैं ना तो बस उसी टाइम पे वापस से वो लोग दोबारा फ्राई करते हैं और फिर उन्हें बना के इस टाइप से रेसिपी मंचूरियन दे देते हैं। तो अगर आप भी चाहें ना तो इन्हें वन वीक के लिए स्टोर कर सकते हैं, एयर टाइट बॉक्स में फ्रिज में रख के आप इसे स्टोर कर सकते हैं। जब दिल करे तब निकालें और फटाफट बना लें, या बना करके आप इन्हें इस टाइप से रख लें और जब दिल करे टी टाइम के टाइम पे वापस से निकालें और इन्हें बस फ्राई करें। दोबारा फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अभी सेम कढ़ाई में मैंने वही ऑयल है, सिर्फ ऑयल को मैंने कम कर दिया है। तो इसमें मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड किया है, वन वन स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। तक कुछ वेजीज ली हैं, इसमें रेड वाली शिमला मिर्च है, कुछ बीन्स हैं, ग्रीन वाली शिमला मिर्च है और जो मोटे वाली मिर्चें आते हैं वो। तो ये ना मैंने वन वन लिया था, मैंने मोटे वाली मिर्च ना टू ले ली थी और वन बड़े साइज़ का शिमला मिर्च रेड वाला लिया था और ग्रीन भी वन ही लिया था। और अभी मैंने एक प्याज लिया था, आप चाहें तो प्याज को पहले भी फ्राई कर सकते हैं, कुछ देर फ्राई कर लें, हल्का सा जब पिंक कलर की हो जाए तो सारी वेजेस डाल दें। इसी के साथ इसमें आपको ऐड कर देना है नमक। नमक डालने के बाद में इन्हें इन सभी चीज़ों को आपको हाई फ्लेम पे ही करना है, क्योंकि गाइस जो Chinese चीज़ें होती हैं ना वो सभी हाई फ्लेम पे की जाती हैं, जिससे कि उसमें एक स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए। वेजिटेबल्स को डालने के बाद में एक मिनट हाई फ्लेम पे करना है, जिससे कि इनका क्रंच बना रहे। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ डार्क सोया सॉस और इसी के साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ग्रीन चिली सॉस और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टोमेटो केचप। अच्छा, टोमेटो केचप क्यों हम लोग ऐड करते हैं कि हमारे मंचूरियन के फ्लेवर को बैलेंस करने के लिए टोमेटो सॉस डालते हैं।
और इसी के साथ में आप इसमें वेनीगर भी डाल दें। तो मैंने वेनीगर भी इसमें ऐड कर दिया है। ये सभी चीज़ें आपको टू टू स्पून ऐड करनी है। और अगर आपके पास में रेड चिली सॉस है तो ज़रूर डाल दें, नहीं है तो रेड पेस्ट डाल दें। और डालने के बाद इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी एक लेना है मैंने, एक ले लिया है मैंने बोल बोल में ना मैं ऐड कर रही हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर को आपको टू टेबल स्पून लेना है और लेने के बाद में इसमें पानी थोड़ा सा डाल देना है। पानी और पानी डाल के इसका एक अच्छा सा घोल बना लेना है, इसे स्लरी भी कहते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स करके रख लेना है। तो देखिए बहुत ज़्यादा वाटर नहीं ऐड करना है, बस तीन से चार चम्मच छोटे वाले डाल देना है आपको। अगर चार से पाँच चम्मच भी हो जाए या छः चम्मच तो कोई बात नहीं। इधर जो ये हमारी ग्रेवी रेडी हो रही है इसी में आपको इसको डाल देना है। मैंने साथ में ना थोड़ी सी सफ़ेद वाली तिल भी ऐड कर दी है, टोटली ऑप्शनल है, बस मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैंने ऐड कर दिया। जो स्लरी मैंने बनाई थी ना, कॉर्नफ्लोर का घोल बना के रेडी किया था, उसे आपको डाल देना है। और डालने के बाद में आपको इसे कंटिन्यू चलाना है। फ्लेम को इस स्टेज पे मीडियम टू लो कर देना है। आप देखेंगे कि थोड़ी ही देर में जो ग्रेवी है ना इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा थिकनेस हो जाएगी। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक सी हो जाएगी। तो बस हमें कुछ इसी टाइप की चाहिए। तो गाइज़ ये देखिए कैसा लग रहा है आज का हमारा ये मंचूरियन। आई होप कि आप लोगों को पसंद आ रही हो, आज की रेसिपी पसंद आ रही हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर कर चुके हैं so thank you so much. Bell icon को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरी वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आप लोगों तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो देखिए ये जो बॉल्स है ना, इन बॉल्स को आपको इसी में ऐड कर देना है। अगर आप ज़्यादा ग्रेवी वाला पसंद कर, करते हैं ना तो फिर आप क्या करें कि इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड कर दें। और वाटर ऐड करने के बाद में जितनी आपको ग्रेवी पसंद है उतना उसमें वाटर ऐड कर दें और फिर इसे कुछ देर आपको दो से तीन मिनट कुक कर लेना है। और कुक करने के बाद में बस ये आपका मंचूरियन रेडी हो जाएगा। और अगर आपको ग्रेवी वाला नहीं पसंद है तो बस आपको मंचूरियन डालना है। अपने जो बॉल्स हैं ना इन्हें डालना है और डालने के बाद ज़्यादा देर आपको कुक करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक मिनट, जिससे कि बॉल्स में क्रंच रहे। तो ये देखिए इसकी ग्रेवी देखिए, इसका टेक्सचर देखिए। आई होप कि मैं आप लोगों को इसको टेस्ट भी करा सकती। गाइज़ आप इसका सिर्फ देख लीजिए, लुक देखिए, इसका टेक्सचर ये इतनी ज़्यादा डिलीशियस बनी है कि मैं क्या बताऊँ। तो गाइज़ आप लोग एक बार इसे प्लीज़ ज़रूर बनाइए और बना के फिर अपना फीडबैक मेरे साथ में शेयर करिए। मैं गारंटी से कह रही हूँ कि आपका भी ये वेज मंचूरियन इतना ज़्यादा डिलीशियस बनेगा कि खाने के बाद में ना आपके बच्चे हों या बड़े हों सभी को बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी, इतना ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो देखिए गाइस समर्स स्टार्ट हो चुके हैं ना, तो गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तो बच्चों को बाहर कम ही ले जाएं, रेस्टोरेंट होटल का बाहर की चीज़ें कम ही खिलाएं। घर की चीज़ें ना हाइजीनिक तरीके से बनी होती हैं, तो आप अपने घर में अपने बच्चों की पसंद के अकॉर्डिंग उन्हें बढ़िया से बढ़िया चीज़ें बनाएं और बना के उन्हें खिलाएं और सभी बच्चों का अपने दिल खुश करें। तो देखिए मैंने ये रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर की जो कि बच्चों की फेवरेट मंचूरियन की रेसिपी होती है। तो आप भी बनाएं, फीडबैक मेरे साथ में शेयर करें। Okay guys, till then bye.